दोस्तों, अगर आप railway exam, NTPC plus group D exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये स्पेशल बुक ये आपके लिए है। और स्पेशल क्यों है दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ। इसमें फुल सिलेबस वाइज जो है कंटेंट पूरा कवर किया गया है। इसमें 4000 प्लस क्वेश्चन आंसर आपको मिलते हैं, वन लाइनर क्वेश्चन मिलेंगे, साथ में आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिलेंगे। इसमें सोल्यूशन के साथ दिया गया, ट्रिक के साथ। सबसे बड़ी बात दोस्तों, इसमें आपको फ्री मॉक टेस्ट दिया गया, ट्वेंटी से टेस्ट इसमें दिया गया है। और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी पिछले वर्षों में जो पूछे गए रेलवे एग्जाम में, वो भी इसमें शामिल किया गया है। और दोस्तों, इसमें खास ये है कि मात्र थर्टी फाइव रुपीज़ की बुक है। ये ऑफर चल रहा है कुछ दिनों के लिए। आप हमारे सब्सक्राइबर हैं, Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए बुक वैसे सिक्सटी रुपीज़ की थी, लेकिन आपके लिए थर्टी फाइव रुपीज़ की है। थर्टी फाइव रुपीज़ में इतना अच्छा कंटेंट दोस्तों आपको कोई प्रोवाइड नहीं करेगा, इसलिए आप इस बुक को ज़रूर परचेज़ कर लें। परचेज़ कैसे करेंगे, इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। और ये बुक आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगी, तो आपको जो भी लैंग्वेज रहे वो आप देख सकते हैं। हिंदी प्लस इंग्लिश में काफ़ी अच्छी बुक है, कम प्राइस में आपको इतना अच्छा कंटेंट मिल रहा है, आप ज़रूर परचेज कर लें। किसी तरह क्वेरी है आपको तो उस, आपको इसका मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर भी मिल जाएगा, उस नंबर पे भी आप कॉल करके क्वेरीज को अपना पूछ सकते हैं, ठीक है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है सात अप्रैल और शुरू करते हैं आज current affairs. उससे पहले चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में पाँच बजे current affairs वीडियो मिलता रहे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें सभी मित्रों के साथ, सभी की हेल्प करने के लिए प्लीज़ एक शेयर जरूर कर दीजिए जल्दी से। वीडियो को लास्ट तक देखा करें, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है हर एग्जाम के लिए, ठीक है। और काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी मैं आपको क्वेश्चन से रिलेटेड बताता हूँ, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखते रहें और साथ में लास्ट में current affairs क्विज, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है हमारा, नैसकॉम के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? देखिए दोस्तों, नैसकॉम के अध्यक्ष के रूप में दो हज़ार उन्नीस बीस के दो हज़ार उन्नीस बीस के लिए नियुक्त किया गया है केशव मुरुगेश जी को, ठीक है, ऑप्शन सी राइट है। देखिए आईटी उद्योग निकाय जो है नैसकॉम ने ग्लोबल सर्विसेज ग्रुप के CEO W U N S global services group के सीईओ है केशव मुरुगेश को दो हज़ार उन्नीस बीस के लिए अपना चेयरमैन नियुक्त किया है। और देखिए दोस्तों, यहाँ पे बता दें कि रिषद प्रेम जी का स्थान लिया इन्होंने, ठीक है। रिषद प्रेम जी इससे पहले थे नैसकॉम के अध्यक्ष, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों बात हो रही है नैसकॉम की, तो आपको बता दें नैसकॉम का फुल फॉर्म क्या होता है। तो नैसकॉम का फुल फॉर्म होता है national association of software and services companies, ठीक है। ये आप याद रखेंगे, नैसकॉम का फुल फॉर्म एग्जाम में पूछा आ सकता है, ठीक है। N A double S C O M इसका फुल फॉर्म है national association of software and service companies. देखिए दोस्तों, इसकी स्थापना कब हुई थी? स्थापना हुई थी एक मार्च उन्नीस सौ अठासी में, ठीक है, नाइनटीन एट्टी एट में इसकी स्थापना हुई थी नैसकॉम की। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? हेडक्वार्टर है नोएडा यूपी में। कहाँ पे है? नोएडा यूपी में, ठीक है। तो नए चेयरमैन बन गए हैं केशव मुरुगेश जी। इससे पहले कौन थे? विप्रो के मुख्य रणनीति अधिकारी और बोर्ड के सदस्य थे रिषद प्रेम जी, इससे पहले थे, ठीक है। तो आप याद रखेंगे। चलिए, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और सारे फैक्ट भी आप याद रखेंगे।
अगला क्वेश्चन है हमारा प्रोजेक्ट 75 के तहत भारतीय नौसेना द्वारा कितनी घातक पनडुब्बियों का अधिग्रहण किया जाएगा? किया जाएगा सिक्स, ठीक है, छः। देखिए दोस्तों, भारतीय नौसेना परियोजना 75 के तहत छः घातक पनडुब्बियों का अधिग्रहण करेगी। और आपको बता दें कि प्रोजेक्ट 75 भारत के तहत नौसेना जो है पारंपरिक डीजल इलेक्ट्रॉनिक पनडुब्बियों का निर्माण करना चाहती है, इसमें सिक्स और पनडुब्बियों में समुद्र में अठारह हैवी वेट टारपीडो को ले जाने और लॉन्च करने की क्षमता है। आपको बता दें कि भारतीय नौसेना के लिए प्रोजेक्ट 75 क्लास पनडुब्बी के जो है 75 कलवरी क्लास पनडुब्बियों का ये अनुवर्ती है ये, ठीक है। तो इसमें छः जो है पनडुब्बियों का अधिग्रहण किया जाएगा, यहाँ पे याद रखेंगे। चलिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहें, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। किसे अप्रैल 2019 में यूनिवर्सिटी ऑफ ला लंदन द्वारा परोपकार में एक मानद डायरेक्टर से सम्मानित किया जाएगा? शाहरुख खान, ठीक है, ऑप्शन ए। देखिए फेमस बॉलीवुड जो एक्टर हैं शाहरुख खान को लंदन यूनिवर्सिटी द्वारा, लॉ यूनिवर्सिटी द्वारा परोपकार में मानद डायरेक्टर की उपाधि दी गई है और समाज को वापस देने के उनके प्रयासों के लिए पुरस्कार दिया जाएगा। और उन्होंने एक स्नातक समारोह के दौरान यह योग्यता प्राप्त की जिसमें 350 से अधिक छात्र उपस्थित थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है वर्ल्ड बैंक यानी विश्व बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? आगामी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे आप। तो किया गया डेविड मलक को, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों, अमेरिका डेविड मैलाक को वर्ल्ड बैंक का नया अध्यक्ष के रूप में चुना गया है, नए चेयरमैन। और डेविड मलपास वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय मामलों के लिए अमेरिकी ट्रेजरी विभाग के अवर सचिव हैं, ठीक है। तो आप याद रखेंगे दोस्तों। और इन्होंने दोस्तों जिम योंग किम को सफल बनाया, जिन्होंने एक निवेश फर्म में शामिल होने के लिए एक फरवरी को कदम रखा है। अब यहाँ पे वर्ल्ड बैंक की बात हो रही तो वर्ल्ड बैंक से रिलेटेड वो फैक्ट पता होना चाहिए दोस्तों। देखिए वर्ल्ड बैंक की स्थापना कब हुई थी? जुलाई 1945 में हुई थी, ठीक है। जुलाई 1945 में वर्ल्ड बैंक की स्थापना हुई थी। पक्का पूछा आएगा आपका आगामी एग्जाम से, याद रखेंगे। और वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में, यूएसए में, ठीक है। वर्तमान में कितनी आ, कितने देश में मेंबरशिप में है? 189, एक सौ नवासी सदस्य देश हैं वर्ल्ड बैंक के, याद रखेंगे ये भी। डेविड जो है माइलपास ये बन गए हैं प्रेसिडेंट, ठीक है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वर्ल्ड बैंक के नए अध्यक्ष। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, मीडिया की स्वतंत्रता पर ब्रिटेन के विशेष दूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ब्रिटेन के विशेष दूत अमल क्लूनी, ऑप्शन सी। देखिए अमल क्लूनी को मीडिया की स्वतंत्रता पर ब्रिटेन की विशेष दूत के रूप में नियुक्त किया गया। ब्रिटेन और कनाडा जुलाई में लंदन आप में जो है एक मंत्री पर मंत्री स्तरीय सम्मेलन की मेजबानी कर रहे हैं ताकि पत्रकारों पर होने वाले हमलों पर ध्यान आकर्षित किया जा सके। क्वेश्चन सिक्स है हमारा, भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? भारतीय उद्योग परिसंघ के नए चेयरमैन के रूप में विक्रम किर्लोस्कर, ऑप्शन सी, ठीक है। विक्रम किर्लोस्कर को दोस्तों भारतीय उद्योग परिसंघ 2019-20 के अध्यक्ष के रूप में पदभार ग्रहण किया है। आपको बता दें कोटक महिंद्रा बैंक के संस्थापक और एमडी और सीईओ उदय कोटक 2019-20 के लिए सीआईआई के अध्यक्ष पदनाम है।
चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ। अप्रैल 2019 में फीफा परिषद के सदस्य के रूप में किसे चुना गया है? ये चुना गया है दोस्तों फीफा परिषद के सदस्य के रूप में प्रफुल्ल पटेल को, ठीक है, option C. All India football federation के अध्यक्ष जो है प्रफुल्ल पटेल को 6 अप्रैल को फीफा परिषद का सदस्य के रूप में चुना गया है, ठीक है। और वह एक ऐतिहासिक विकास में प्रतिष्ठित परिषद में प्रवेश करने वाले पहले भारतीय हैं, ठीक है। फीफा की बात हो रही है, फीफा से रिलेटेड फैक्ट आपको बता दें, कुछ क्वेश्चन जो एग्जाम पूछे जाते हैं, ठीक है। फीफा का फुल फॉर्म क्या होता है? Federation international the football association, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई थी फीफा की? 21 मई 1904 को। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में। वर्तमान प्रेसिडेंट कौन है फीफा के? गियानी इन्फेंटिनो। क्वेश्चन एट्थ है हमारा, चौदहवें ग्लोबल स्लैग सम्मेलन और प्रदर्शनी 2019 में global slag company of the year का नाम किसे दिया गया है? टाटा स्टील, ऑप्शन सी, ठीक है, टाटा स्टील, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ESPN India multi sports award में वर्ष की महिला खिलाड़ी के रूप में किसे नामित किया गया है? PV Sindhu, option C. देखिए पीवी सिंधु और स्टार भाला फेंक खिलाड़ी नीरज चोपड़ा को 2018 में अपनी उपलब्धियों के लिए ESPN India multi sports award में महिला और पुरुष खिलाड़ी के रूप में नामित किया गया है, ठीक है। पुरुष खिलाड़ी के रूप में भाला फेंक खिलाड़ी नीरज चोपड़ा और पीवी सिंधु को। देखिए दोस्तों नीरज को जो है 2018 में राष्ट्रमंडल खेलों और एशियाई खेलों में अपने स्वर्ण के लिए शीर्ष पुरुष पुरस्कार के लिए चुना गया था, ठीक है। और साइना नेहवाल 2018 एशियाई खेलों में कांस्य पदक जीतने के बाद कमबैक ऑफ द ईयर के रूप में पुरस्कार जीता है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टेंथ है, मुंबई हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसने शपथ कि, किसे शपथ दिलाई जाएगी? जस्टिस प्रदीप नंदराजोग, ठीक है, ऑप्शन सी, ठीक है। सात अप्रैल को जस्टिस प्रदीप नंदराजोग बॉम्बे हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ग्रहण करेंगे और महाराष्ट्र के जो राज्यपाल हैं सी विद्यासागर राव मुख्य न्यायाधीश के पद की शपथ दिलाएंगे, ठीक है। और जो दोस्तों जस्टिस प्रदीप हैं पहले राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश थे और वह निवर्तमान मुख्य न्यायाधीश नरेश पाटिल की जगह निर्वाचित होंगे जो छः अप्रैल को सेवानिवृत्त रिटायरमेंट हो रहे हैं, ठीक है। चलिए, विकास और शांति के लिए अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस दोस्तों मनाया जाता है छः अप्रैल को। कब? छः अप्रैल को। इस दिवस को अपनाना संयुक्त राष्ट्र खेल जो है मानवाधिकारों की उन्नति, सामाजिक और आर्थिक विकास पर होने वाले सकारात्मक प्रभाव के लिए बढ़ती मान्यता का संकेत है। देखिए दोस्तों राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? प्रतिवर्ष राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है उनतीस अगस्त को, ठीक है, उनतीस अगस्त को, ठीक है। हॉकी के जादूगर जो हैं मेजर ध्यानचंद जी की जयंती के दिन मनाया जाता है ये, ठीक है, राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। और इंटरनेशनल स्पोर्ट्स डे अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस का मनाया जाता है छः अप्रैल को और राष्ट्रीय खेल दिवस भारत में उनतीस अगस्त को। आईपीएल में यानी इंडियन प्रीमियर लीग में खेलने वाले जम्मू कश्मीर के दूसरे क्रिकेटर कौन बने हैं?
राशिद सलाम डार, ठीक है, ऑप्शन डी। राशिद सलाम डार जम्मू कश्मीर से आईपीएल में खेलने वाले दूसरे क्रिकेटर बन गए हैं। उन्होंने टूर्नामेंट में मुंबई इंडियंस के साथ अपने खेल की शुरुआत की। परवेज रसूल जो हैं आईपीएल में खेलने वाले जम्मू कश्मीर के पहले खिलाड़ी थे और दूसरे कौन बन गए हैं? राशिद सलाम डार। लोकसभा चुनाव 2019 के लिए जम्मू कश्मीर चुनाव विभाग का ब्रांड एम्बेसडर कौन होगा? इसका लास्ट वीडियो का आंसर मैंने क्वेश्चन क्या पूछा था, लोकसभा चुनाव 2019 के लिए जम्मू कश्मीर चुनाव विभाग का ब्रांड एम्बेसडर कौन होगा? करेक्ट आंसर सभी स्टूडेंट ने दिया था, सना दुआ होंगी, ठीक है। और अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या है हमारा। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद द्वारा जारी सूची के अनुसार कौन सा देश आईसीसी टेस्ट चैंपियनशिप रैंकिंग में लगातार तीसरे साल पहले स्थान पर है? इसका आंसर आपको फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखना है। ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे। वीडियो प्लीज़ लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है दोस्तों। प्लीज़ वीडियो को शेयर जरूर करें, आज ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।